इस साल का सबसे बड़ा सूरिग रहन आठ अप्रेल दो हजार चोविश दिन सोंबार को पढ़ने जा रहा है यानि कि चैत्र की नौरात्री के आरंब के ठीक एक दिन पहले कितना असुब है हमारे जीवन पर क्या बुरा प्रभाव डालेगा किन किन देशों प्रदेशों में दिखाई देगा सारी बातें इसी वीडियो में बताएंगे यदि आपको नहीं मालूम है कि यह जो है खग्रासूर ग्रहन आपके जीवन पर कितना असुब प्रभाव डाल सकता है तो इस वीडियो को अंताट तक जरूर देखें मैं आपका हमारे चैनल में हारदिक स्वागत है येदि अभी तक आप Nे हमारे चैनल को सबसक्राइब नहीं किया है तो निवेदन है विरंती है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को जरूर सेयर करें ताकि लोगों को भी हमारी वीडियो का लाख प्राप्त हो और वीडियो पसंद आए तो लाइप भी जरूर करें साथियों इस साल का सबसे बड़ा सूर ग्रहन आठ अपरेल दो हजार चौबिस दिन सोंबार को यानि चैत्र की नवरात्र आरंभ होने के ठीक एक दिन पहले पड़ेगा और यह जो सूर ग्रहन है खग्रा सूर ग्रहन है यह सूर ग्रहन दिखेगा कहां कहां पर पहले इसको समझ लें यह सूर ग्रहन उत्तर अमेरिका कनाड़ा वा ग्रीन लैंड इन प्रदेशों में दिखाई देगा इन देशों में दिखाई देगा यह सूर ग्रहन भारत में बिल्कुन नहीं दिखाई देगा भारत में इसका कोई प्रभाव नहीं है इसलिए भारत वासियों के लिए इस सूर्व ग्रहन के अशुब प्रभाव का कोई भी मतलब नहीं है कोई भी अशुब प्रभाव इस सूर्व ग्रहन के पढ़ने से भारत वासियों पर नहीं पढ़ने वाला इसलिए गिरहण के जो नियम है गिरहण आदी के जो वेद आदी के नियम है वो कुछ भी पालन करने की या उन नियमों के पालन करने की भी आवशकता भारत वाशियों को नहीं है तो साथियों आठ अपरेज 2024 दिन सोंबार को जो सूर गिरहण पढ़ने वाला है वो भारत में दिखाई नहीं देगा भारत में इसका कुछ भी प्रभाव नहीं है इसलिए भारत वाशियों के लिए एक अच्छी ख़बर है कि गिरहण के अशुप प्रभाव से भारत वाशिय वाशियों को कोई भी तक्लीफ या कोई भी दिक्कत ना होने की वजए से गिरहर के नियम पालने की जरूरत या आवशक्ता बिलकुल नहीं है इस इस वार आपको हमेशा सुखी रखे संपन्य रखे स्वास्त रखे बहुत-बहुत आभार बहुत-बहुत धन्यवाद